नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel COMPETITIVE FUNDA पर। दोस्तों, आज मैं एक ऐसी भर्ती के बारे में बात करने वाला हूं जिसका नोटिफिकेशन मई 2018 में निकला और 22-23 दिसंबर 2018 को इसका एग्ज़ाम होता है। 28 अगस्त 2019 में इसका रिजल्ट निकलता है और 2 जनवरी 2020 तक इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है और फिर बाद में आयोग और गवर्नमेंट की तरफ से ये डिसाइड किया जाता है कि इस भर्ती में बहुत बड़े स्तर पर जो है धांधली हुई है और 24 मार्च 2021 को इस भर्ती को निरस्त करने का आदेश दे दिया जाता है। अब इसको लेकर बहुत सारे अभ्यर्थी जो है हाई कोर्ट में जाते हैं। हाई कोर्ट में जिनका चयन हो चुका होता है वो लोग इस पर केस करते हैं और फाइनली जो है हाल ही में अभी इसके लिए भी ऑर्डर आया है जिसमें ये बताया गया है कि इस भर्ती में बहुत बड़े स्तर पर धांधली हुई, जिसके लिए भर्ती बोर्ड और जो गवर्नमेंट के द्वारा जो कदम उठाया गया है भर्ती को नष्ट करने का, तो इस भर्ती को निरस्त किया जाता है और इसका री एग्जाम जल्द कराया जाए। इसके एग्ज़ाम की डेट को लेकर भी मैं आपको इस वीडियो में बना बताने वाला हूँ। ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं इसलिए जानता हूँ क्योंकि मैं खुद इस भर्ती का एग्ज़ाम दिया था, मेरा भी इसमें चयन हुआ था, लेकिन उस समय मैं यूपीएसआई की ट्रेनिंग कर रहा था तो डीवी के लिए इसमें नहीं गया था। तो जो है इस भर्ती को फाइनली निरस्त किया गया। अब इसका री एग्ज़ाम होने वाला है, तो री एग्ज़ाम इसका होने वाला है। अगर बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे थे जिन्होंने इसमें अप्लाई किया था और एग्ज़ाम नहीं दिया था, या फिर अब जो है अभी तक वो किसी और भर्ती में सिलेक्ट नहीं हुए, तो उनके लिए एक बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि इसमें जो उन्नीस सौ तिरपन पदों के लिए भर्ती निकाली गई थी, अब जो है इसमें ज़्यादातर जो कैंडिडेट अप्लाई किए होते वो ज़्यादातर इधर-उधर भर्तियों में सिलेक्ट हो चुके हैं या फिर आ, कोई अदर रीज़न की वजह से वो पढ़ाई से दूर हो चुके हैं। तो जो है इसमें ज़्यादातर कैंडिडेट के लिए बहुत बड़ा मौका है, जो लोग तैयारी कर रहे हैं उनको इसकी तैयारी करना चाहिए। तो मैं इसी भर्ती के बारे में कुछ थोड़ा सा आपको जानकारी दे देता हूँ। और ये UPSSSC ग्राम पंचायत अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी और समाज कल्याण पर्यवेक्षक की 2018 की भर्ती है। ठीक है, इसमें तीन तरह के पद निकाले गए थे, जिसमें उन्नीस सौ तिरपन पदों पर ये भर्ती निकाली गई। जिसमें अगर ग्राम पंचायत अधिकारी के पदों की बात करूं तो 1527 पद थे और जिसमें तीन सौ बासठ पद रखे गए थे ग्राम विकास अधिकारी के और उन्नीस सॉरी चौंसठ पद थे वो थे समाज कल्याण पर्यवेक्षक के। तो इस तरह से उन्नीस सौ तिरपन पदों के लिए ये वैकेंसी निकाली गई थी। 2018 की सबसे पहली वैकेंसी थी और दिसंबर में इसका एग्ज़ाम भी हुआ था, दो दिन इसका लगातार एग्ज़ाम चला था। और जो है अब जो है इसका एग्ज़ाम कब होने वाला है वो भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले टोटल वैकेंसीज़ की बात कर लेते हैं, आ, किस तरह से दी गई थी। तो देखिए जो तीन तरह की पोस्ट थी, ग्राम पंचायत अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी, सहायक कल समाज कल्याण और समाज कल्याण पर्यवेक्षक। ठीक है, इसमें जो है अगर बात करें 1527 पद थे और इसमें यूआर के जो है अनरिजर्व कैटेगरी के 841 और जो है ओबीसी की बात करें तो 370 और दो सौ छियानवे एससी के और एसटी के 20 पद थे। देखिए उस समय ये वैकेंसी जब निकाली गई थी तो उस समय ईडब्ल्यूएस का जो रिजर्वेशन था वो नहीं होता था, तो इसमें ई डब्ल्यू एस का रिजर्वेशन नहीं दिया गया। और बाकी जो इसमें दिया हुआ है, बाकी कैटेगरी वाइज यहाँ पर जो वैकेंसी है वो आप देख सकते हैं। ऐसे ही ग्राम विकास अधिकारी के तीन सौ बासठ पद और चौंसठ जो थे समाज कल्याण अधिकारी के, ठीक है। तो कुल उन्नीस सौ तिरपन पदों पर वैकेंसी, जिसमें एक हज़ार छप्पन जो है अनरिजर्व कैटेगरी की वैकेंसी है और ओबीसी की बात करें तो चार सौ चौरासी है। बाकी एससी की तीन सौ छियासी और सत्ताईस पद जो है एसटी के लिए रिजर्व है। इसमें पैरेलल जो रिजर्वेशन है उसके आधार पे आप देख सकते हैं, अगर हम ग्राम पंचायत अधिकारी के 305 पद हैं, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के लिए 30 पद रखे गए, भूतपूर्व सैनिक के लिए छिहत्तर। यहाँ पर आप इसमें भी देख सकते हैं ग्राम विकास अधिकारी में किस तरह से महिलाओं के लिए बहत्तर पद रखे गए हैं सबसे अधिक। और पैरेलल रिजर्वेशन के तहत यहाँ पर आप देख सकते हैं समाज कल्याण अधिकारी में पर्यवेक्षक में बाईस पद महिलाओं के लिए हैं। तो ये पैरेलल रिजर्वेशन के तहत कैटेगरी वाइज यहाँ पर वैकेंसी दी हुई है। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इसमें भर्ती में कितने अभ्यर्थियों ने जो है आवेदन किया था। तो उस समय जब आवेदन हुआ था तो ये लगभग चौदह लाख सत्ताईस हज़ार एक सौ बहत्तर अभ्यर्थियों ने इसके लिए आवेदन किया था। और इसके लिए जो योग्यता थी वो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड थी, उसके साथ साथ आपका ट्रिपल सी होना ज़रूरी था, ठीक है। अब उस परीक्षा में जो उपस्थित हुए कैंडिडेट थे वो थे नौ लाख तिरपन हज़ार नौ सौ बारह कैंडिडेट उपस्थित हुए थे उस समय। लगभग जो है इतने कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिया था। तो अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि क्या इन सभी अभ्यर्थियों को इसमें एग्ज़ाम देने का मौका मिलेगा री एग्ज़ाम में, या फिर सिर्फ जिन्होंने एग्ज़ाम दिया था उनको ये मौका मिलेगा, ठीक है। तो ये चीज़ अभी देखिए बहुत सारे एग्ज़ाम में ये चीज़ देखने को मिली है कि जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है सिर्फ उन्हीं को मौका मिलता है। मुझे जहाँ तक लगता है जितने लोगों ने इसको आवेदन किया हुआ है तो लगभग सभी को इसमें री एग्ज़ाम का मौका दिया जाएगा, ठीक है। आगे मैं इसके बारे में बात करूंगा। सबसे पहले इसकी योग्यता की बात कर लेते हैं। तो देखिए ग्राम पंचायत अधिकारी के लिए जो था वो इंटरमीडिएट होना था और आपको नीलिट या डोइक के द्वारा ट्रिपल सी होना चाहिए था। ग्राम विकास अधिकारी के लिए भी यहाँ पर वही दिया हुआ है, ट्रिपल सी होना चाहिए और ट्वेल्थ होना चाहिए। समाज कल्याण पर्यवेक्षक के लिए भी इंटरमीडिएट और जो है ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट होना चाहिए। अब यहाँ पर बात आती है कि ट्रिपल सी आपको अब ज़रूरत होगी या नहीं होगी। आ, तो देखिए मैं आपको बता दूं, ये नोटिफिकेशन उस समय जब निकाला गया था तो इसमें ट्रिपल सी वन था, यानी कि वीडियो में ट्रिपल सी की ज़रूरत होती है। और ट्रिपल सी भी आपका तब तक के लिए होना चाहिए जो इसके आवेदन करने की लास्ट डेट थी, यानी आवेदन करने की जो लास्ट डेट थी वो थी उनतीस जो है जून 2018, यानी इससे पहले का आपका जो है ट्रिपल सी होना चाहिए। इसके बाद जो कुछ अधिमानी अर्हताएँ थी जिनका आपको विशेष फ़ायदा मिलता है, जैसे कि अगर आपके पास एनसीसी का बी सर्टिफिकेट हो या प्रादेशिक सेना में दो साल का अनुभव हो या फिर आप ग्रामीण पृष्ठभूमि से हो तो इसका आपको यहाँ पर लाभ मिलता है। अब यहाँ पर पाठ्यक्रम की बात करें तो इसमें तीन सेक्शन थे, पचास पचास प्रश्नों की संख्या थी और सौ सौ अंकों के तीनों सेक्शन थे। कुल तीन सौ अंक तीन सौ अंकों का पूरा पेपर था जिसमें डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछे गए थे, दो घंटे का पूरा पेपर था जिसमें हिंदी परिज्ञान के और लेखन के पचास प्रश्न, रीजनिंग के पचास प्रश्न और जीके के यानी सामान्य ज्ञान के पचास प्रश्न थे। उस समय की निगेटिव मार्किंग की बात करें तो यहाँ पर one by two negative marking थी, ठीक है, एक बटा दो की निगेटिव मार्किंग थी, यानी कि दो प्रश्न आपके अगर गलत होते हैं तो आपका पूरा एक सही प्रश्न कम कर दिया जाएगा, ठीक है। इस तरह की प्रक्रिया थी और जो पहले थी वही अब आगे भर्ती में रहने वाली है। तो आप लोग अभी अगर इस भर्ती से संबंधित हैं तो आप इसकी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, आपके लिए बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है और इसमें सिलेक्शन होने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा हैं। और बात कर लेते हैं पाठ्यक्रम की, तो देखिए हिंदी का पाठ्यक्रम आपका वही है, बहुत ही सिंपल सा है। अगर आप टेंथ या ट्वेल्थ लेवल की आप आपकी जो इंग्लिश यूपी बोर्ड की कोई भी किताब है अगर आप वो पढ़ के जाते हैं ना तो हिंदी में आप जो है पूरे के पूरे क्वेश्चन जो है आसानी से हल कर पाएंगे। रीजनिंग की बात करें, बहुत ही आसान रीजनिंग होती है। अगर आप सी एच एस एल का पेपर देते हैं टेंथ प्लस टू वाले का, तो वहाँ पर जो रीजनिंग आती है लगभग वही रीजनिंग आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी। और सामान्य जानकारी भी बहुत ही आसान है, इसमें भी अगर आप बात करें तो सिर्फ इसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना। आपको अगर आप लूसेंट अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो 90 से 95% तक के प्रश्न जो है आप आसानी से इससे कर पाएंगे। अगर आप इसके बारे में जो बुक्स हैं वो जानना चाहते हैं तो बुक्स के लिए भी मैं आगे वीडियो बना दूंगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं प्रीवियस ईयर की कट ऑफ क्या थी। तो देखिए पिछली बार जो एग्ज़ाम हुआ था उसकी कट ऑफ भी आपको पता होनी चाहिए, उसी के आधार पर जो है आपको अपनी तैयारी के लेवल को लेकर जाना है। पिछली बार की जो कट ऑफ थी वो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 211 और अगर ओबीसी की बात करें 205, एससी की एक सौ पचासी और अनुसूचित जाति यानी एसटी की एक सौ अड़सठ थी। मेल कैटेगरी अगर हम सैंतीस रिजर्वेशन के आधार पर महिलाओं की कट ऑफ देखें तो महिलाओं की एक सौ अट्ठानवे गई थी और स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के लिए एक सौ सतासी, भूतपूर्व सैनिकों के लिए एक सौ बासठ और यहाँ पर विकलांग वगैरह की आप देख सकते हैं ये कट ऑफ रही थी, बहुत ज़्यादा कट ऑफ रही थी। और इस भर्ती में लगभग जो है सत्तर परसेंट इन्वॉल्वमेंट पाया गया था धांधली का, तो जिसको देखते हुए भर्ती बोर्ड ने ये निर्णय लिया था कि इस भर्ती को नष्ट किया जाए और इसका जो है री एग्जाम कराया जाए, ठीक है। तो इस ये गवर्नमेंट का मैं तो यही कहूँगा, वैसे तो बहुत सारे अभ्यर्थियों का इसमें नुकसान हुआ है जिनका चयन हो गया, लेकिन अगर देखा जाए अगर ये पूरी भर्ती होती तो लगभग आधे फिफ्टी परसेंट लगभग ऐसे कैंडिडेट होते जो गलत तरीके से इसमें हो सिलेक्ट हो जाते तो उनको जॉब मिल जाती, तो इससे उन अभ्यर्थियों का नुकसान था जो बहुत अच्छे से तैयारी करते हैं।
अगला अब हम बात कर लेते हैं क्या इसके लिए दोबारा आवेदन करने होंगे। तो देखिए वही मैं आपको बता रहा हूँ, आपने पहले आवेदन किया हुआ है, आपको आपको कोई नया आवेदन नहीं करना है। अब बहुत सारे लोगों का ये प्रश्न आएगा कि क्या उनका, उनके पास उनका रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है या उनके पास उनका रोल नंबर नहीं है जो उन्होंने पहले एग्ज़ाम दिया था, तो अब वो क्या करें। तो इसके लिए आप परेशान मत होइए, जब भी ये भर्ती के लिए आपका एडमिट कार्ड या जो भी जारी होगा उसके लिए मैं आपको बता दूंगा। बहुत ही ईजी स्टेप है, उसके माध्यम से आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर सब कुछ पता कर सकते हैं। भर्ती बोर्ड की वेबसाइट पर जाकर आप खुद भी इसके लिए ट्राई कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा, एग्ज़ाम देने का किसको मौका मिलेगा, तो देखिए लगभग जो भी चौदह लाख से ज़्यादा फॉर्म भरे गए थे, साढ़े चौदह लाख करीब फॉर्म भरे गए थे, उन सभी अभ्यर्थियों को यहाँ पर जो है एग्ज़ाम देने का मौका मिल सकता है, संभावना यही है। बाकी आ, कुछ लोग ये भी बोल रहे हैं कि जिन्होंने एग्ज़ाम दिया था सिर्फ उन्हीं को इसके इसके लिए मौका दिया जाएगा। अब बात कर लेते हैं ट्रिपल सी इसके लिए ज़रूरी होगा या नहीं होगा। तो देखिए आपने नोटिफिकेशन में देखा था ट्रिपल सी बिल्कुल ज़रूरी होगा, और ट्रिपल सी वो भी आपका 29 जून 2018 से पहले का होना चाहिए, यानी कि आवेदन की जो अंतिम तिथि थी उससे पहले आपके पास ट्रिपल सी बना हुआ होना चाहिए, यानी ट्रिपल सी का जो सर्टिफिकेट है उस पर जो जारी करने की डेट है वो आपकी इस डेट की होनी चाहिए, ठीक है। री एग्ज़ाम कब तक हो सकता है, तो देखिए री एग्ज़ाम के बारे में मैं आपको बता दूं, भर्ती बोर्ड के द्वारा हाल ही में एक जो यूपी ट्रिपल एस सी आयोग के द्वारा एक कैलेंडर जारी हुआ था, जिसमें आप देखेंगे यहाँ पर सारी भर्तियों के एग्ज़ाम की एक्सपेक्टेड डेट दी हुई थी। तो इसमें आप यहाँ पर देख रहे होंगे मार्च 2022 जो है इसकी डेट बताई गई है वीडियो के री एग्ज़ाम की, ठीक है। तो अभी मुझे नहीं लगता इसका एग्ज़ाम मार्च में होने वाला है, लेकिन संभावना ये है कि जो आ, नया इलेक्शन होने के तुरंत बाद जो है इसका एग्ज़ाम हो सकता है। तो बिल्कुल आप लोग तैयारी में लग जाइए। अगर आप इस भर्ती के बारे में अगर भूल चुके हैं, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी को ये भी नहीं पता है क्योंकि उन्होंने एग्ज़ाम ही नहीं दिया था इसका, तो वो इस भर्ती के बारे में नहीं जान, भूल चुके हैं कि उन्होंने कभी एग्ज़ाम दिया या उनका रजिस्ट्रेशन नंबर गायब हो गया। तो देखिए अगर आप अभी भी तैयारी में हैं और अभी आप तैयारी नहीं भी कर रहे हैं तो मुझे लगता है कि आपको अब तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि इसमें जो है आपको कहीं से नया आवेदन नहीं करना है। और सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी क्या है ना इसमें कि आपको उन्नीस सौ तिरपन पदों पर वैकेंसी मिल रही है, साथ ही साथ इसमें 2018 की वैकेंसी है। बहुत सारे पुराने कैंडिडेट ऐसे थे, मुझे लगता है कम से कम ट्वेंटी परसेंट या थर्टी फोर्टी परसेंट तक के ऐसे कैंडिडेट होंगे जो लगभग इधर उधर सिलेक्शन ले लिए होंगे। बाकी के 20 से 25 परसेंट कैंडिडेट ऐसे होंगे जिन्होंने अपनी जो तैयारी करना ही छोड़ दिया होगा। अब मुश्किल से यहाँ पे 50 परसेंट भी कैंडिडेट नहीं बचते हैं। अब समझिए अगर 50 परसेंट हैं उसमें भी एग्ज़ाम देने जाएंगे, अगर उसमें भी आप अच्छे से थोड़ा सा तैयारी कर लेते हैं तो आपके पास ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है। चौदह लाख में से अगर सात लाख सिर्फ कैंडिडेट रह जाते हैं और वो अगर एग्ज़ाम, ऐसा नहीं है सात लाख रह जाएंगे तो सात लाख ही पेपर देने जाएंगे, हो सकता है तीन चार लाख ही रह जाएं, तो बहुत कम फाइट रहेगी और इसमें मौका अच्छा है। और बहुत सारे लोग D B P S T में रह जाते हैं क्योंकि अगर उनका ट्रिपल सी जो है आवेदन की अंतिम तिथि से बाद का होता है तो वहाँ पर भी वो जो है डिसक्वालीफाई हो जाते हैं। तो अच्छा मौका है, आप लोग तैयारी करते रहिए। और एग्ज़ाम की बुक को लेकर अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन आ रहा है तो आप मुझे वीडियो में कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं बुक से रिलेटेड भी वीडियो बना दूंगा। और वीडियो से वीडियो के एग्ज़ाम से संबंधित लगातार वीडियोस आपको हमारे इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए। और तब तक के लिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों थैंक यू, टेक केयर, जय हिंद।